हेलो दोस्तों, 7k Kitchen में आपका फिर से स्वागत है। तो चलिए आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए व्रत वाले sabudana की recipe. बहुत ही टेस्टी बनेगी और खिली खिली बनाएँगे और कैसे बनाएँगे पूरी ट्रिक्स बताऊँगा मैं आपको कि किस तरह से आपको sabudana बनाना है। दो से दो ट्रिक से बताऊँगा कि किस तरह से sabudana को भिगोया जाता है और किस तरह से sabudana को कम तेल में बनाया जाता है और किस तरह से बनाया जाता है ताकि आपका sabudana भी KHILA KHILA बने और बहुत ही टेस्टी बने। तो sabudana KHILA KHILA कैसे बनाना है वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने ले लिया है sabudana. ये नॉर्मल sabudana होता है, मोटे वाला होता है, पतले वाला नहीं होता। तो यहाँ पे मैंने लिया है sabudana और इसे अच्छे से पहले तो वॉश करेंगे। तो यहाँ पे मैंने पानी डाला है, खुला पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मल मल के जो है इसको वॉश करेंगे, क्योंकि इसके अंदर बहुत सा स्टार्च होता है तो उसे अच्छे से निकालना है। वो जब तक निकलेगा जब तक आपका तीन से चार बार नहीं आप वॉश करेंगे, इसे चार से पांच बार इसे अच्छे से वॉश करते जाना है जब तक कि इसका पानी ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाता। ये देखिए अभी इसका पानी धुंधला है, तो ट्रांसपेरेंट होने तक इसे अच्छे से वॉश करना है। तो इसे अच्छे से वॉश करेंगे, दो से तीन बार इसे अच्छे से पानी डोल के इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो ये देखिए अभी इसमें धुंधलापन है, तो जब तक ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाता तब तक हम इसे वॉश करना। देखिए अभी नीचे sabudana आपको बिल्कुल भी नजर नहीं आ रहा। तो इसे जब तक देखिए, अब देखिए अब ये ट्रांसपेरेंट हो गया है पानी। तो देखिए sabudana नीचे इसमें दिख रहा है, तो इस तरह से आपको इसे धोना है। तो चलिए यहाँ पे मैंने धो के इसे रख लिया है। अब इसमें दोस्तों पानी कितना डालना है वो भी बहुत होता है मेजरिंग। तो इस तरह से पानी डालना है जितने में ये सिर्फ sabudana डूब जाए, इससे ज़्यादा पानी बिल्कुल भी मत डालिएगा। तो देखिए पानी का लेवल जो होता है इतना ही होना चाहिए जो sabudana से हल्का सा ऊपर हो, जिसमें sabudana सिर्फ डूब जाए। इससे ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो फिर ये चिपचिपा बनेगा। तो चलिए इसे पूरी रात भिगो के रखेंगे। आप चाहें तो पूरी रात भिगो सकते हैं, नहीं तो चार से पाँच घंटे तो इसे कम से कम भीगा हुआ होना चाहिए। तो लीजिए भीग के हमारा पाँच से छः घंटे हो चुके हैं और देखिए sabudana कितना अच्छा बना है। तो देखिए हाथ से ऐसे मैश करेंगे तो बिल्कुल मैश हो जाता है ये। तो इस तरह से आपको भी sabudana को पहले भिगो कर रखना है अच्छे से। तो चलिए बनाते हैं अब इसको। तो यहाँ पे लेंगे हम एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल। तो दोस्तों सबसे मेन यही होता है कि इसके अंदर ऑयल जो डलता है बहुत ही कम डलता है, इसमें बिल्कुल भी ज़्यादा ऑयल मत डालिएगा। अगर ज़्यादा डालेंगे तो ये चिपचिपा बनना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे ये गर्म होएगा। तो यहाँ पे मैंने उबला हुआ आलू लिया है। पहले इसे उबले हुए आलू को अच्छे से फ्राई करेंगे इसके अंदर।
तो यहाँ पे अभी फ्लेम जो है हमारा हाई पे है। जब हम आलू फ्राई करेंगे तो इसे हाई फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। तो इसे अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक ये क्रिस्पी और लाल नहीं हो जाते। तो इस तरह से इसे अलट पलट कर फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे फ्राई होने के बाद दोस्तों अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। और अब जो है हम इसकी जो इसका फ्लेम है वो बिल्कुल स्लो कर देंगे, ना मीडियम ना हाई, बिल्कुल स्लो में रखेंगे। इसको बिल्कुल धीमी आंच पर पकाएंगे, तभी आपका sabudana जो है कढ़ाई में चिपकेगा नहीं। और कढ़ाई जो लेंगे आप थोड़ी मोटी तले की लीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे मैंने sabudana डाल लिया जो भिगो कर रखा था। बस आपको जितना भी काम करना है, KHILA KHILA बनाना है तो इसको स्लो आंच पे ही पकाना है, ज़्यादा तेज बिल्कुल भी नहीं करनी आंच। तो यहाँ मैंने डाला है SENDHA NAMAK स्वाद अनुसार, अपने स्वाद के अनुसार आप SENDHA NAMAK को डाल लीजिए। तो SENDHA NAMAK डालने के बाद यहाँ पे हम थोड़ा सा डालेंगे नींबू का रस। दोस्तों इसी से KHILA KHILA बनता है ये। नींबू का रस एक एक दाने को अलग कर देता है। तो ये हमारा सीक्रेट होता है नींबू का रस, जो बहुत ही अच्छे तरह से इसको सेपरेट करता है। तो यहाँ पे हम एक नींबू का रस अच्छे से निचोड़ देंगे। तो निचोड़ने के बाद हम इसे करेंगे मिक्स। तो दोस्तों मैंने बताया था कि पहले भी आपको बताया है कि जो इसके गैस का फ्लेम है वो बिल्कुल स्लो ही होना चाहिए। तो ये देखिए इस तरह से अगर स्लो होगा तो वो चिपकेगा भी नहीं कढ़ाई पे। तो इसे बिल्कुल स्लो आंच पे पकाना है और बड़े धैर्य से पकाना है, बहुत आराम से पकाना है इसको। तो इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे लेंगे हम मूंगफली का कुटा हुआ दरदरा सा पाउडर। ये हमने मूंगफली ली है, इसे हम रोस्ट नहीं करेंगे, ये ऐसे ही डालेंगे, कच्ची मूंगफली होती है। और साथ ही में डालेंगे हम यहाँ पे धनिया पत्ती। तो धनिया पत्ती डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो चलाते रहेंगे, इसे ज़्यादा छोड़ना भी नहीं है। तो ये देखिए कहीं से भी नहीं चिपक रहा है हमारा sabudana. ये कढ़ाई बिल्कुल साफ रहेगी बनने के बाद भी। तो इस तरह से अगर आप भी बनाएंगे sabudana तो आपका भी KHILA KHILA बनेगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इसे मिक्स करने के बाद दोस्तों आप इसे तीन से चार मिनट तक ज़्यादा नहीं ढककर पकाना, तीन से चार मिनट तक इसको पकाना है। बिल्कुल स्लो आंच पर इसे तीन से चार मिनट तक ढककर रखना है। तो लीजिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं। तो sabudana हमारा बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है। तो चलिए इसे करेंगे मिक्स।
तो ये देखिए, मैं आपको दिखाऊँगा कि किस तरह से sabudana कढ़ाई में बिल्कुल भी नहीं चिपकता है। देखिए खिला खिला एक एक दाना खिला खिला रहता है इसमें। ये देखिए, अगर आप इस तरह से बनाएँगे तो आपका भी sabudana एक एक दाना खिला खिला बनेगा। तो यहाँ मैं आपको नज़दीक से भी दिखाता हूँ कि sabudana किस तरह से खिला खिला। देखिए एक एक दाना आपका ऊपर से गिर रहा है। तो लीजिए, तैयार हो गया है बहुत ही टेस्टी सा sabudana और बिना कढ़ाई में चिपके। ये देखिए, आप कढ़ाई को भी देख सकते हैं, इसमें कहीं से भी चिपकापन नहीं है इसके अंदर। और आप जहाँ से भी देखेंगे वो कढ़ाई को बिल्कुल छोड़ देगा। तो दोस्तों, यही ट्रिक होता है कि आप अगर स्लो आंच पे पकाएँगे और आराम से पकाएँगे तो आपका sabudana भी खिला खिला बनेगा। तो लीजिए, बनकर तैयार हो गया, सर्व करते हैं इसे। तो ये देखिए, एक एक दाना ऊपर से गिर रहा है, खिला खिला गिर रहा है। तो इसी तरह से आप ट्रिक अपनाएँगे तो आपका भी sabudana बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अच्छा बनेगा, बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा कढ़ाई के साथ। तो लीजिए, बनकर तैयार है बहुत ही टेस्टी सा यम्मी सा sabudana. व्रत के अंदर आप इसे यूज़ कीजिए। अगर आप भी व्रत रखते हैं तो ये भी आप ट्राई कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आप टमाटर खाते हैं व्रत के अंदर तो आप यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो स्किप कर दीजिए टमाटर को। मैंने कई बार देखा है कई लोग टमाटर यूज़ नहीं करते हैं, तो अगर आप भी टमाटर यूज़ नहीं करते हैं तो इसे स्किप कर दीजिए। और अगर आप इसमें हरी मिर्च डालना चाहते हैं तो हरी भी डाल सकते हैं। अगर आप इसमें काली मिर्च डालना चाहते हैं तो काली मिर्च का पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। तो लीजिए, बनकर तैयार है बहुत ही टेस्टी सा स्पेशल सा व्रत का sabudana. तो एक बार रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिएगा।